लो फ्रेंड्स वेलकम टू श्री एजुकेशन देखे दोस्तों 14 माई को यूपी पीसे का इक्जाम है सर्फ यूपी पीसे का इक्जाम है तो हम यह चाह रहे हैं कि कुछ ऐसे वीडियो बनाए जो एक्जाम के लिए बहुत जाज जूरी हूँ मैं फैर फास्ट ट्रेक जिसे क कोशन पूचे गए हैं अफ्रीका बहुत क्योंकि अफ्रीका सर यह आप देख रहें यह वाला जो हिस्ता है तूटकर अलग हो रहा है तो यह ऐसा कॉंटिनेंट है जिसमें यह प्रक्रिया हो रही है हम आप अपनी आखों से देख रहे हैं मानों इतियास मैंसा पहली बार करते हैं जल्दी से सर यह क्विक रिवीजन होगा और इसके अलावा आपको यह भी पता होना चाहिए कि अफ्रीका कॉंटिनेंट एक मात्र ऐसा कॉंटिनेंट है जहां से तीनों रेखा गुजरती हैं करक रेखा मकर रेखा और भूमत रेखा तीनों गुजरती हैं तो किन किन देशों से गुजरती हैं वह आपको याद करना पड़ेगा मैं चाहरा हूं कि वीडियो खतम होते ही आप सभी बच्चों को याद हो जाए और आपको भी याद हो जाए देगे सर ऊपर की और देखिए यहां पर आपकी जो रेखा है यह कौन सी रेखा है बता सकते है इंग्लीश में क्या बोलते है इसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर अब सबसे पहले देखिए यह जो छेत्र है वेस्टन सहारा वेस्टन सहारा इस पर इसके सबसे बड़ी कंट्री है अलजीरिया सबसे बड़ी कंट्री अफ्रीका कॉंटिनेंट की अलजीरिया के बाद है दोस्टूं थोड़ा सा यह देखिए मिस्टेक से बन गया ना है है यह अलजीरिया के बाद यहां पर देख रहे हैं यह आखी यहां से फिकी गुजरती है यह कौनसे कन्ट्री है नैइजीरियर नाइजर यह नाइजर है यहां से भी गुजरती है उसके बाद कहां एंटर कर रही है सर यह कों सी लीप यह एक बात इंपोर्टन्ट है कि यह देश है चार्ड सर यहां पर यह कंट्री कों सी है चार्ड कंट्री है तो चार्ड कंट्री के बारे में यह है कि चार्ड कंट्री का उपर वा नहीं क्योंकि टच कर रहा है ठीक है और इसके अलावा यहां पर एक कंट्री है एजिप्ट मिश्र तो कौन-कौन से इंपोर्टन कंट्री है वेस्टन सहारा मौरिटानिया माली अलजीरिया नाइजर लिब्या एजिप्ट यह मैं रहे कि इंपोर्टन हो अगर मैं इसको मिटा कर आप से अंदेस्पोर्ट पूछू क्या आपको याद हूँ अगर आपको याद हो गया तो स्टूदट को याद हो गया होगा बताए सबसे कहले कहां से घुजरती है सबसे उसके बाद अब ते यह पर नाइजर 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 लीविया और यहां से टुच करते हैं जाते हैं तुच्छ वेस्टन सहारा ठीक है मौईटानिया माली अलजीरिया लीब्या और आपका नाइजर इजीप्ट यहां से करकर रिखा गुजरती है बच्चों को याद हो गया होगा अब उसके बाद यहां से देखे यह भूमत रिखा यहां से छे कंट्री के नाम याद रखने हैं पहले मैं बता दूं यहां पर यह कांट्री का नाम है गैबौन गैबौन पूरा नहीं लिखेंगे सोरी क्योंकि बच्चों को औरेडी पता ही है इनके पासUD भी होगा इनको देश के नाम पता ही है यहां पर मैं शॉर्ट में लिकाम के on जी गैब इहांकल कंट्री है कॉंगो के बाद Bog american Republic of Congo अब इ यहां पर है केन्या के बाद सुमालिय है तो कौन कौन सी कंट्री से गुजरता है यह भूमत रेखा गैबॉन कॉंगो तो बच्चो आपको भी याद हो गया होगा भूमत रेखा छे देशों से गुजरती अफरीका के गैबॉन कॉंगो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉंगो युगांडा केन्या सोमालिय है ठीक है और इंपोर्टन चीज आगे मैं बताऊंगा ही इसी भूमत रेखा पस्तित है व कि अब हम देखें गई जीलों में और नीचे की तरफ सर यह रेखा है आपकी यह यह मकर रेखा मकर रेखा को इंग्लिश में क्या बोलते है ट्रॉपिक ऑफ कैप्री कॉन यहां पर आपका जो जाएगा सर यह नैमीबिया है नैमीबिया हो जाएगा यह बहुत समाना हो इसके बाद ये मुजांबिक हो जाएगा और यहां पर मेडा गासकर यह पांच कंट्री आपको याद ने चाहिए पहले तो पांच यहां च्छे पांच ग्यारा ऑर 17 साथ 18 18 तरीके से तो आसानी से बच्चों आप याद एक सते हैं तो चबूएं टोटल देश है और तीन रेखाएं जो गुजर्री है इनसे कौन-कौन से देश गुजरते हैं यह बच्चों को अभी याद हो गया होगा कि इतना स्पीड तो दिखाना पड़ेगा इसके बाद सर कोशन पूछे जाते हैं यहां से जीलों के बारे हैं बहुत है क्योंकि आप सभी को पता है यह वाला हिस्सा तूटकर अलग हो रहा है अब इस हिस्से में जो तूटकर अलग हो रहा है ना दो प्लेटे आपस में जब दूर जा रही है तो बीच का हिस्सा चिछला होता जा रहा तो यह एक गढ़्धा नुमा हो जा रहा है तो उच्छे छेत्रों से जो पानी यहां के कठा हो रहा बारिश का पानी कठा हो रहा तो जीलों का नाम आपको बताना है सबसे पहले मैं आप बता दे रहा हूं कि जरार जो हो धिकात में जो दिखाई दे रही है कैसे दकी इस कि यहां पर है और उसके बाद एक यहां पर है जा कि आशे है अब इनी रिफ्ट वैली पर कौन-कौन से की रिफ्ट वैली पर कौन-कौन से इसु जीजे पाई Long Is सबसे पहले यहां एक country है सर जीबूती में एक झील पाई जाती है असल लेख असल इसका नाम क्या सक आसल, ठीक है असल लेख है, वो जीबूती में है, वो भी इस दरार का हिस्सा है, इसके बाद ये देश इतोपिए है यहां पर एक जील पाई आती है जिसका नाम है ताना जील वियत बहुत इंपोर्टेंट्र आगे मैं नील नदी के बारे में बताऊँगा तो उसमें इसका जिक रहाएगा क्योंकि ताना जील से ही एक नदी का उद्गम होता है ब्लू नील नदी ब्लू नाइल नदी है ब्लू नाइल रिवर का यहां से उद्गम होता है और जो नाइल रिवल है यह दो रिवर का कॉम्बिनेशन है कौन को सी रिवर्स है वाइट नाइल और ब्लू नाइल नदी यहा अभी फिल हाल बच्चों को यह जानना है कि ताना जील कहां पर है इथोपिया में है और इसके इससे जुड़ा हुए एक फैक्ट है कि यह किस नदिगा उद्गम यहां से होता है तो वाई ब्लू नाइल रिवर ठीक है उसके बाद एक और यहां पर जो केन्या देश है केन्या में एक आपका लेक है उपर नहीं है यहां पर है यह लेक है इस लेक का नाम याद होना चाहिए तुरकाना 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 लेक तो तीन लेक्स उपर वाली दरार पर आपको याद रखना है जिबूती में असल लेक है इथोपिया में तुरकाना लेक तीन लेक्स आप आप सभी को याद हो गया होंगे ठीक है उसके बाद नीचे की और आते हैं थोड़ा सा नीचे की और आते हैं और ये एक बहुत बड़ी जील है पूरे अफरीका कॉंटिनेंट की सबसे बड़ी जील है पहली पर आफिक का नाम के है विक्टोरिया क कि सबसे बड़ी जील है और दुसरी इंप्ट बात यह मीठे-पानी की जील है पुरे विश्व में अगर तुलना करें तो इसका रैंक कौन सा था तीसरा रैंक है तीसरे नंबर पर सबसे बड़ी जीले पुरे विश्व में अगर तुलना की जाएं और तीसरी इंपोर्टन बात ये है कि तीन देशों में ये फैली हुई है यहाँ पर यूगांडा है और बगल में ये केनिया है और नीचे तंजानिया है तंजानिया केनिया और यूगांडा में ये फैली हुई है चौती इंपोर्टन बात भूमत रेखा परस्थित है ये बह के कारण नहीं बनी हुई है यह जो झील है यह तो रिफ्स के कारण बनी हुई है लेकिन यह जीह मिलेंगी अभी यहां पर कोई लेकिन इन दोनों के दरारों को जुड़ने का कोई भी आसार नहीं कि कहां से तूट रहा है लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि इस जील से होकर ही गुजरेगा जब यह पार्ट अलग हो जाएगा बीच में समुन दरा जाएगा तो हमने देख लिया विक्टोरिया जिल के बारे में अब ही हम आ रहे हैं दूसरी जो रिफ्ट है इसकी चर्चा करने के अच्छा यह पहले यह देखे दूसरा रिफ्ट है यह अब इस पर कौन-कौन से जीले हैं यह देख लेते हैं सबसे पहले सर यह युगांडा देश है यह डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ओफ कॉंगो देश है तो युगांडा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ओफ कॉंगो इन दोनों के बीच में दो बहुत इंपोर्टन जीले हैं सबसे उपर यह जील आपकी है एडवर्ड सोरी एलबर्ट ले ए से याद रसते हैं एलबर्ट और नीचे की तरफ एडवर्ड एडवर्ड और उपर एलबर्ड दो जीले यहाँ दया देख लख लिए इसके बाद पूरे अफ्रीका कॉंटिनेंट की दूसरी सबसे बड़ी जील है वो तंग नई का जील है चार देशों में फैली हुई है और याद कर लीजे सभी मैंने आपको बताया था तीन देश बी आर यू बुरूंडी रिवांडा यूगंडा तो सबसे पहले यह बुरूंडी में फैला हुआ है और यहाँ पर आपका जो कंट्री है तंजान बुरूंडी तो बुरूंडी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक आफ कॉंगो तंजानिया जांबिया जो यह जील है इसका नाम सर क्या है तंग नाइका लेक यह पूरे अफ्रीका कॉंटिनेंट में अगर छेतरफल के साब से देखा जाए किस कौन सास्थान इसका कितने देशों प्रूंडी डियार कॉंगो जांबिया और तंजानिया तंग नहीं का बहुत इंपोर्टन इसलिए मैं बारवाइब बता रहा हूं अब इसके बाद आईए इसके बाद एक कंट्री है मालावी मालावी कंट्री कहां पर है ये देख रहे हैं ये मालावी कंट्री है आप अपनी एटलस में देख सकते हैं ये मालावी कंट्री है अब इसी मालावी कंट्री में एक बहुत बड़ी जील है इस जील का नाम भी मालावी है ये केवल मालावी कंट्री में नहीं फैला हुआ है दो और country में फैला हुआ है ये कौन सा देश है तंजानिया और ये मोजांबिक तंजानिया मोजांबिक और मालावी देश में फैला हुआ है मालावी लेग हम किस लेग की बात कर रहे हैं सर्थ मालावी लेग कितने देशों में फैला हुआ है मुझांबीक तंजानिया और मलावी तो बच्चों तुरंत आपको उन्दा स्पोर्ट सारी चीज़े याद हो जाने चाहिए अगर 14 मही को आप एक जान देने वाले हैं तो यह बहुत इंट्रेस्टिंग आपके लिए हो जाएगा आपका रिवीजन हो सकता है यह ठीक है इतनी चीज़े सर क्लियर हो गई है अब उसके बाद आते हैं अगली चीज़ों पर यह जो दरारों पर जो लेक उपस्तिति वह हमने बता दी है ठीक है सर अब एक लेक बहुत इंपोर्टन्ट है यह जांबिया और जिंबाब्वे के बीच में है जैडवन जैडटू ट्रिक बताया गया था और इनके बीच में जो बॉडर है वो एक नदी का नाम कहा सर जांबेजी नदी है जांबेजी नदी है जब देशी जिंबाज जांबिया जिंबाव हुए है तो बीच में जो नदी होगी वो भी तो ऐसे होगी जंबा जंबा देखिए जांबेजी और इस नदी के बीच में जो लेक है इस लेक का नाम से बता सकते है पानो निर्मित लेख है करीबा लेख याद कर लिजे बच्चो ये करीबा लेख है करीबा लेख है करीबा लेख ये किस नदी पर बना हुआ है जामबेजी नदी पर बना हुआ है ये बच्चो को याद हो जाएगा उसके बाद सर यहाँ पर एक लेख है बहुत important यह मिटा देता हूँ मैं देखी यहाँ पर एक लेक बहुत important है यह लेक का नाम ही चाड लेक है यह देश कौँ सा है चाड और इस लेक का नाम चाड है लेकिन यह किवल चाड में नहीं है तीन और देशों में फैला हुआ है तो चाड लेक चार देशों में फैला हुआ है एक तो ये चाड कंट्री है ये नाइजर है और ये नाइजीरिया है और ये आपका कैमरून है तो चार कंट्री कौन कौन सी है जहां पर चाड लेक फैले हुई है चाड खुद नाइजर नाइजेरिया और कैमरून यहां फैले उसके अलावा एक लेक ऐसी है सर ना जो सूख रही है और हम सभी को पता हुआ है कि जो controversial होता है जो सूख रही है जीले वो UPSC का और state PSC का फेवरेट को शिर्व सकता है तो माली ये देश है ना माली माली में एक लेक है इस लेक का नाम फैगुबाई है फैगुबाई फैगुबाई ये लेक बहुत तेजी से सूख रही है जो बच्चे पड़े होंगे उनको अनुमान हो गया होगा ये छेतर सहारा मुरुस्थल वाला है तो इस कारण से जो भी लेक यहां है वो सूख ही रही होंगी और ये फैगुबाई लेक बहुत important exam point of view से है ठीक है अब एक लेक यहां पर इस country में आप देख रहे हैं वोल्टा लेक है वोल्टा घाना देश में वोल्टा लेक है ये तो इतनी बाते आपको याद होने चाहिए उसके बाद लेक में जो सबसे महत्तपून हो जा रहा है एजिप्ट वाला portion एजिप्ट में कौन कौन सी लेक है वो देख लेते हैं अलग से ये एजिप्ट है नील नदी है नील नदी जब एजिप्ट में एंटर करती है तो वहां पर एक बांद बनाया गया है इस डैम का नाम है आस्व आस्मान डैम के कारण नहीं जो पानी कठा हो गया है उस लेक का निर्मान हो गया वो लेक कौन सा है नसीर लेक ये मानव निर्मित लेक है नसीर लेक सर मैंने इसकी एक ट्रिक बनाई है याद करने के लिए बच्चों को बताए नसीव कहां लिखे जाते हैं आस्मान में और निला रंग होता है आशमान तो नील नदी रख सकते हैं तो यह ट्रिक एसी आप भी ट्रुक अपना सकते हैं लेकि Department इस तो इसके बाद मैं बहुत अंटरेस्टिंग इस आपको बताने वाला हो सद्रशन के आपको पता है है कि ये जो एजिप्ट है, यहां पर ये कौन सा आ सागर है ? लाल सागर है और यह … भूहमत सागर है तो भूहमत सागर को लाल सागर के मला दिया गया है मानों के द्वारा, एक नहरो के द्वारो उस नहर का नाम है सर 이 स्वेज के नाल इस नहरो isnit स्वेज नहर या स्वेज कहनाल सर इंपोर्टन बात यह है कि स्वेज नहर पर कुछ इंपोर्टन जीले हैं वो बच्चों को याद अखना जुरूरी है सबसे पहले दो इंपोर्टन जीले आपको याद अखनी है great bitter lake ग्रेट बिटर लेक और उसी के ज़स्ट नीचे दक्षिन की तरफ लिटल बिटर है दोनों का नाम आप याद है सकते हैं ठीक है और ग्रेट बिटल लेक के उपर है मंजाला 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 ठीक है मंजाला और ग्रेट बिटल लेक के बीच में एक छोटी सी ज़ील है याद रखना चाहें याद रख सकते हैं आदर वाई छोड़ सकते हैं टीमशा अगर यह पूछ लिया जाए उत्तर से दक्षिन की तरफ नौर्थ से साउथ की तरफ जो स्वेज नह पर चार इंपोर्टन जिलने हैं उनका नाम बता दीजिए पहले क्या होगा मंजाला उसके बाद क्या होगा मंजाला तिम्शा ग्रेट बिटल लेक और लिटल बिटल लेक तो यह बच्चों का याद हो गया अब बच्चों माते हैं रिवर्स कौन-कौन सी याद रखनी है र कि ये तो इजिप्ट का वरदान है हेरोडोटस ने कहा था सर इतिहास के जनक जो माने जाते हेरोडोटस उन्होंने कहा था नील नदी तो इजिप्ट के लिए वरदान है मिश्र के लिए वरदान है सबसे पहले नदी की बात करेंगे नील नदी नील नदी कहां से निकलती है कहां जाती है कौन-कौन से शहर इस पर बसे हुए है यह एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टन है एक्जामिनर का फेवरेट कोशन यहां बनता है है सबसे पहले ब्लैक पैन लेते हैं देखिए सबसे पहले यह जानीय सर कि जो नील नदी है न YERC यह सकाया एक white नील नदी हिंदी में नील नदी कहते हैं अंगरेजी में Nile River कह देते हैं तो white Nile नदी और blue Nile River का combination है ये Nile River अब blue Nile नदी कहां से निकलती है और white Nile नदी कहां से निकलती है ये समझने वाली बात है आपने पढ़ा Victoria Lake के बारे में Victoria Lake तो Victoria Lake से जो river निकलती है वो white Nile River है Victoria Lake से निकलने के बाद सबसे पहले किस देश में जाती है दिखाई दे रहा है ये कौन सा देश है यूगांडा है तो यूगांडा की जो capital है न सरक कंपाला वो इसी नदी किनारे बसा हुआ है ये एक्जाम में पुछा देश है यूगांडा की capital कंपाला इसी नदी किनारे बसा हुआ है ये नदी सफर तै करती हुई यूगांडा से एंटर कर जाती है South Sudan में South Sudan की जो capital जूबा है सर न वो भी इसी किनारे बसा हुआ है अब South Sudan के बाद ये सर एंटर कर जाती है Sudan में खार्तुम तक तो अकेली जाती है लेकिन खार्तुम जो की capital है Sudan की यहां पर इसको एक और नदी मिल जाती है वो कोई और नदी नहीं वो ब्ल्यू नील नदी है ब्ल्यू नाइल रिवर है और ब्ल्यू नाइल रिवर किसके साथ मिल जाती है कहाँ पर खार्तुम जैसे हमारा प्रयाग राज है गंगा और यमूना का संगम होता है वैसे ही ब्ल्यू नाइल और ब्ल्यू नाइल का संगम कहा पर होता सर खार्तूम खार्तूम is the capital of Sudan बहुत important बात है यह सर ठीक है और यह जो दोवाब का छेत्र है दो नदियों के बीच का छेत्र इतना उपजा हुए सर यह जब डिटेल में पढ़ाएंगे सारी चीज़े और क्लियर होंगे अभी तो रिवीजन है बच्चे समझ भी सकते हैं स्टेट पेसी की त्यारी कर रहे हैं तो आ सागर ठीक है भूमध्य सागर में गिर जाती है तो यह कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा नाइल रीवर नाइल रीवर किन-किन नदियों का संगा में सर्थ ब्लू नाइल और वाइट नाइल का उद्गम कहां से होता है तंग्दर नाइक से लिक्टोरिया लेक से अगर मैं कि अगर रिफ्ट का हिस्सा है क्या विक्टोरियल एक ड्रिफ्ट का हिस्सा नहीं है ठीक है इन दोनों का संगम कहां होता से खार्तुमी से कैपिटल लो सुडान तो यह बाते क्लियर होगी होगी कि सभी बच्चों की नील रीवर या नाइल रीवर के बारे में अब यह नदी होगी दो और बहुत इंपोर्टन नदी है यह आपकी कौन सी रेखा है भूमद रेखा को दो भार काटने वाली नदी कॉंगो है वो कहां पर अफ्रीका में ही है कॉंगो यह देश कौन सा है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ओफ कॉंगो इसी देश से निकलती है इस नदी का नाम क्या है कॉंगो एक्जाम में पुछा आता है कि भूमद रेखा को इक्वेटर को दो बार काटने वाली रिवर कौन सी है कॉंगो तो यह नदी के खासित मैं बता रहा हूं सर यह डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ओफ कॉंगो से निकलती है यह उत्तर की और जा जा रही है तो इसी कारण से यह दक्षिन की हो और मुड जा रही है यू टर्न लियर रही है उसके बाद कुछ किलोमेटरłeं चेश सरी डेमोक्रेटिक और का बुक्रेआटिकक सॉरी को कॉंगो का बॉरडर का का म करती है यह देख रहे हैं सर यहां से लेकर यहां तक यह दो देशों के बॉर्डर का काम कर रही है और यह international law भी कहता है अगर कोई water body दो देशों के बीच में है तो वही बॉर्डर होगा इन दोनों देश का ठीक है लेकिन उसके बाद अचानक ही यह फिर से कि अट्लांटिक और इधर कौन सा है इंडियन ओशियन हिंद महासागर है यह ठीक है तो दो बार भूमत रेखा को काटने वाली नदी कौन सी है कॉंगो कितने देशों में सर बहती है यह कॉंगो डियार कॉंगो और लुवांडा मुख्यू रूप से डियार कॉंगो कॉंगो पर लुवांड़ा ज़्यादा तर इसका हिस्सद यह ठीक है कि इसके बाद सर मैं आपको एक और इंट्रेस्टिंग कॉश्ण बताने वाला हूं कि कर मकर रेखा को दो बार काटने वाई नदी वह भी पता है अफ्रीका में है नाम बता सकते हैं लिम पोपो मकर रेखा को दो साउथ अफरीका है ना साउथ अफरीका से निकलती है उसके बाद ये जो देश है बोट समाना इसके साथ बॉर्डर बनाती है अब इसके बाद जो देश नेक्स्ट वाला आता है ये कौन सा है जिम्बाबवे जिम्बाबवे के साथ बॉर्डर बनाती है जिम्बाबवे के अब इसके बाद यह फाइनली कहां पर अपना पानी गिरा देती है इंडियन ओशियन में कि सरी याद हो जाएगा यह नदी का नाम क्या सर लिम पोपो मैं लिग दे रहा हूं यहां पर लिम पोपो मैं यह वीडियो इस हिसाब से बना रहा हूं कि आपका भी और सभी बच्चों का त्यार हो जाओ और यह वीडियो खतम होते ही कोई भी फैक्ट ऐसा ना हो जो आप भूलें बार बार रिपीट कर रहा हूं सकते लिम पोपो नदी किसको दो बार काड़ती है मकर रेखा को यह मक रहा कहा कहां से गुजरती है नहमीभीया वोथ सवाना साउथ अफरीका मोजाम्बीक और मेटाकासकर तो ठीक है सर तीक यह तीन नदीएं याद हो गई कौन कौन सी लिम पोपो हो गई कॉंगो हो गई और नाईल होगी नाईल सर्थ किन किन नदियों का संगम है वाइट ना ठीक है ताना जील से कौन से निदे निकलती है ठीक है वेरी गूड और भूमत रेखा को दो बार काटने में लगी कॉंगो कॉंगो इतनी बाते क्लियर होगी होंगी चलिए उसके बाद कुछ और कम महात् właściコон नदियों के बारे मिए आपको बता दे रहा हूं देखिए साउथ अफरीका में आईए यह सऊथ अफरीका है से यहां पर एक छोटा सा देज जो सउथ अफरीका के दोरा लैंडलोग्ड है इस नाम है लिणोत्तो तो लिणwatch को निकलती है और यह सउथ अफरीका मे नाती हुई अट्लांटिक महासागर में गिर जाती है इस नदी का नाम है औरेंज कितने देशों से गुजरती है सब्सक्राइब लिसोथो साउथ अफ्रीका नेमीबिया नदी का नाम है औरेंज औरेंज नदी ठीक है सर अब इसके बाद एक और मैं आपको बताने जा रहा हूँ नदी के बारे में ये नदी है सर नाइजर नदी का नाम क्या सर नाइजर देखी यहां से निकलती है मुख्य तोर पर ये बहती कहां पर है ये माली में जातर बहती है ये माली है ना माली में ब एंटर करती है फिर उसके बाद नाइजीरिया में एंटर करती है यह फिर डेल्टा बना कर यह कहां गई जाती है अट्लांटिक महासाकर में गिर जाती है तो यह इंपोर्टन नदियां सर आप याद रखी गए ठीक है अब इसके बाद एक और फैक्ट पूछा जाता है अफरी सहारा मरुस्तल पूरे विश्व का, अगर पूछा जाए, सहारा मरुस्तल है, यह सब को पता है, कितने देशों में फैला हुआ है, कौन-कौन से देशों में फैला हुआ है, यह important fact है, जब अर्दस fact है, सबसे पहले देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, याद करने का तरीका यह Western सहारा है सर यह मुरक्को है यहाँ पर कौन सी कंट्री है मौरिटानिया और यह कौन सी है सर माली यह कौन सी है Algeria देखिए यह चार कंट्री के नाम आपने याद कर लिए इन चारों में ऐसे आप बना लिजे पहले चारों में यह फैला हुआ है माली से नीचे मत ले जाए माली के बाद यहाँ पर कौन सी कंट्री है नाइजर नाइजीरिया में नहीं फैला हुआ सर यह नाइजर नाइजर के उपर यह कौन सा कंट्री है लिब्या उपर वाले सभी है यह तुनिशिया यहाँ भी थोड़ा सा यह ठीक है उसके बाद ये इजिप्ट इजिप्ट में फैला हुआ है और नाइजर के बाद आप एंटर करवा दिये चार्ड उसके बाद सर यह सुडान Soudh Soudhan में नहीं है सुडान में है Soudh Soudhan में नहीं है उसके बाद ध्यान दीजिए सर यह Eritrea है थिक है तो इतनी Countries याद रखनी है जहांपर सहारा मुरूस्तल फेला हुआ है मुक्ष्य रूप से कौन कौन सा मुरको, वेस्टन सहारा मौरिटानिया, माली अल्जीरिया, लिब्या, नाइजर चाड, एजिप्ट, सुदान और इरिट्रिया इन देशों में सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है बता सकते हैं अल्जीरिया अल्जीरिया वैसे भी पूरी अफ्रीका कौन्टिनेंट के सबसे बड़ी कंट्री है ठीक है, यह सहारा मौरुस्थल आपका हो गया, एक और मौरुस्थल असर, यहाँ पर नैमीबिया है, यह बोथसवाना है तो मुक्य तोर पर बोथसवाना में है यह काला हरी, डिजर्ट, उतना इंपोर्टन नहीं है वैसे नाम याद रहते हैं, काला हरी, डिजर्ट, ठीक है देखिए, इंट्रेस्टिंग जिए सर, मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह अफ्रीका कॉंटिनेंट है, यहाँ पर भूमत रेखा भी है अब भूमत रेखा की खासित क्या होती सर, कि भूमत रेखा के आज पास डेली चार-पांच बज़े वर्शा तो होनी तय है जितनी भी कंट्री है, वहाँ डेली वर्शा होनी तय है इसका कारण भी है, फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, वैसे आपको पढ़ना जलवायू वाले चक्टर में भी क्योंकि जो आस पास का पानी वाला जो चीज़े चाहे समुंद्र हो चाहे जो जीले हो तो धूप अगर किरने डारेक्ट पढ़ रही है तो वह क्या होगा, पानी वाचपित हो जाएगा तो वहीं बरसात कर देगा, तो रोज बारिश होनी तय है, जिस एरिया में बारिश होगी, वह इलाका कैसा होगा हरा भरा होगा, तो कितनी इंट्रेस्टिंग बात यह है कि उपर सर कुछ हजारों किलोमेटर उपर नौर्थ की तरफ इतना बड़ा मरुस्थल है और नीचे इतनी हरियाली है, इसी कारण से इसके बीच का जो छेतर है, जब आप नीचे से उपर की और जाएंगे साउथ से नौर्थ की और जाएंगे, तो हरियाली कम होती जाएगी, और मरुस्थल वाला जो छेतर है, वो बढ़ता जाएगा एक इलाका ऐसा आएगा, जो ना ही सूखा होगा, और ना ही पूरा हरियाली वाला होगा अर्द शुष की इलाका, तो ये पूरी पट्टी एक, पूरी पट्टी बन जाती है, ये पूरी एक पट्टी ऐसी है कि जहां पर जो इलाका है, सेमिरोइड रीजन है, अर्द शुष की इलाका है, इसी छेतर को नाम दिया गया है, साहिल, इसी छेतर को नाम दिया गया है, स अब जो ये हरा वाला इलाका है तो घास के मैदान होंगे, अब घास के मैदान किस टाइपके होंगे, वैदर इस ट्रोपिकल और टेम्परेट, ट्रोपिकल होंगे, क्यों? गरम इलाका है क्योंकि यह इलाका जो है सर ना मकर रेखा और करक रेखा के बीच का इलाका है मकर रेखा और करक रेखा के बीच का जो इलाका है वो गरम छेतर होगा उस छेतर को भी तो उष्ने कटबंदी कहते हैं नहीं तो यहां पर जो घृष के मैदान होंगे वोगी कैसे होंगे इसको इंग्लिश में नहीं कहते है ट्रौपिकल जो ठंडे छेत्र हैं मतलब करक रेखा के ऊपर का जो छेत्र है मकर रेखा के नीचे का जो छेत्र है ठंडा छेत्र है यहां पर घास के मैदान कैसे होंगे temperate शीतोषन घास के मैदान होंगे तो अलग-अलग continent में इन घास के मैदानों को अलग-अलग नाम दिया गया है जैसे इस reason में जो tropical घास के मैदान है इनको भी एक नाम दिया गया है सवाना घास के मैदान ये घास के मैदान कौन से सर सवाना घास के मैदान है और मैं आपको बता दूँ अफरीका कॉंटिनेंट में अगर मैं पूछू क्या यहाँ पर टेमपरेट घास के मैदान पाए जाते हैं पाए जाते हैं क्योंकि यह मकर रेखा के नीचे का जो इलाका है ठंडा छेतर यहाँ पर साउथ अफरीका वाले रीजन में घास के मैदान पाए जाते हैं इसका नाम क्या असर है वेल्ड नाम है इसका वेल्ड तो जो उशन कटबंदी घास के मैदान है उनका नाम सवाना है जो शीतोशन घास के मैदान है उनका नाम वेल्ड है एसे ही नौर्थ अमेरिका कॉंटिनेंट ज्यादातर लाई करता है तर करेखा से उपर तो वहाँ पर जो घास के मैदान होगे शीटोशन घास के मैदान होगे अंग्रेजी में बोला आता है टेमप्रेट और वहाँ पर नाम दिया गया उन्हें प्रेरी घास के मैदान ऐसे होगा ठंडा खेत्र तो बहुत कम होगा गर्म खेत्र में होगा क्योंकि करक रेखा तो ज़स्ट नॉर्थ की तरफ है उसके बाद हुम्हद मक्र रेखा के बीच में तो वो जो घास के मैदानने उनको नाम दिया गया पूरा सर इंपोर्टन जो चीज़े रिवीजन करने लाइक तो मुझे लग रहा आदे गंटे का वीडियो बना होगा पूरा रिवीजन मुझे लग रहा आपको पूरा याद हो पूछनू सर अच्छे यह बताईए यहां पे जो अफ्रीका कॉंटिनेंट सर जो है अफ्रीका कंटिनेंट में क्या उश्न कटबंदी घास के मैदान पाई आते हैं कौन कौन सी नदी ऐसी है जो भूमत रेखा को दो बार काटती है और मकर रेखा को लिम पूपा नदी है अगर ऐसा में एक्ष्ट्र कोशन पूछन पूछनूगी करक रेखा को दो बार काटने वली नदी माही नदी ठीक है तीन नदी याद रखिए एक करक रेखा को दो बार काटती है वो इंडिया में है मुख्यत और राजस्तान पर बहती है और इसके अलावा मकर रेखा को दो बार लिंपोपो काड़ती है भूमद रेखा को कॉंगो काड़ती है एक और चीज़ बताइए सर क्या सहारा मरुस्तल नाइजर देश में फैला हुगा है तोड़ा सा थोड़ा सा फैला हुग ठीक है सर इतनी चीजे आपको याद रखनी है अच्छा एक और कोशन था करक रेखा किन अन देशों से गुजरती है यह आप एक बार बता दीजी और इजिप्ट है और चाड़ बी कई देशों में कई किताबों में नहीं दिया हुआ कई किताबों में दिया हुआ उसका रीजन यह है कि यहाँ चाड जो है इसका एक से टिप की तरह है यह कंट्री और इसी के ज़स्ट टच करके जाता है यह आपका करक रेखा और मकर रेखा किन देशे से गुजरती है नीचे बॉस्टवाना आप गरम वाइस बता है यह नेमीबिया नेमीबिया बॉस्टवाना फिर साउथ अफ्रीका है फिर मुझांबी तो बच्चों मैं उमीद है कि आप सभी को भी याद हो गया होगा और नेक्स्ट वीडियो में ऐ ऐसे ही जो इंपॉर्टन होट टॉपिक है एक्जाम पॉइंट व्यू से उसको हम फास्ट ट्रेक के मादम से जल्दी से रिवीजिन करते हैं थैंक यू यूवियो च्ड़न होटा से नेखड़ना यूवियो यूपियो अवीजियो रिवादोनान ग्यां से अभादा यूपिक है तो ब장 तो प्लाग जादूर्छिटन प्लादोना जाओ व्यूब्यों प्लाद़ना लंगता थाओफड़ना फीजियों यूवर्मों कि तो भी है